पुलिस लगातार अपराधियों पर शिकंजा कस रही है। सीएम योगी जुर्म का नामो निशान मिटाने के लिए बिल्कुल एक्टिव मोड में है। इसी के मद्देनजर बीते महीने में सभी बड़े अपराधियों का पर्दाफाश करने के साथ ही अपराधियों को सलाखों के पीछे भेजा गया है। गैंगस्टर की कार्रवाई करने के साथ ही उनकी संपत्ति को कुर्क किया जा रहा है। पुलिस गैंगस्टरों की करोड़ों की संपत्ति को कुर्क कर रही है। इनमें न सिर्फ अपराधियों की जमीन, प्लॉट, आवास, बैंक अकाउंट में जमा रुपए, बल्कि वाहन भी शामिल है। नमस्कार, आप देख रहे हैं CAPITALTV की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। आज के स्पेशल स्टोरी में आपको बताएंगे कि कैसे पुलिस ने खतरनाक गैंगस्टर को दबोचा, उसके साथियों पर की तगड़ी कार्रवाई, साथ ही उसकी डेढ़ करोड़ की प्रॉपर्टी को किया जब्त। आज की स्पेशल स्टोरी में इसी के बारे में हर एक चीज बताएंगे, साथ ही बताएंगे ऐसे ही कुछ और मामलों के बारे में। तो बिना देरी किए चलिए शुरुआत करते हैं। gangster Vasudev पर बड़ी कार्रवाई, डेढ़ करोड़ की प्रॉपर्टी सील, UP पुलिस का बड़ा एक्शन। दरअसल उत्तर प्रदेश के Barabanki में gangster Vasudev पर जिला प्रशासन का हंटर चला है। बड़ी कार्रवाई करते हुए करीब डेढ़ करोड़ की प्रॉपर्टी को कुर्क किया गया है। पुलिस ने गांव में मुनादी लगवाकर ऐलान किया कि DM के आदेश पर सस्ते प्लॉट और मकान बेचने के नाम पर आम जनता के साथ धोखाधड़ी की गई है। इस मामले में आधे दर्जन से ज्यादा मुकदमे दर्ज हुए हैं। जानकारी के मुताबिक थाना देवा पर पंजीकृत गैंगस्टर एक्ट के आरोपी गोठवा दरखा थाना के रहने वाले Vasudev यादव, वीरेंद्र तिवारी, पटेसरी देवी और दिनेश कुमार वर्मा साथ मिलकर पांच से आठ वर्षों से आर्थिक धोखाधड़ी और जालसाजी पर लोगों को सस्ती आवासीय जमीन का लालच देकर और रुपए लेकर रजिस्ट्री ना करने जैसे अपराध में लिप्त हैं। फर्जी भूमि का बैनामा करने वालों में हड़कंप। इस संगठित गिरोह के द्वारा अर्जित की गई चल व अचल संपत्ति को जब्त किया गया है। इसकी कीमत करीब एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए है। साथ ही एचडीएफसी बैंक में कुल जमा रकम eight lakh ninety seven thousand five hundred eighty nine रुपए को पुलिस द्वारा चिन्हित कर जिला मजिस्ट्रेट Barabanki को बताया गया है। DM की इस कार्रवाई से फर्जी भूमि का बैनामा करने वालों में हड़कंप मच गया है। वहीं इस मामले में अपर पुलिस अधीक्षक चिरंजीवी नाथ सिन्हा ने बताया कि Vasudev यादव और उसके साथियों पर गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई की गई है। इस कार्रवाई में करीब डेढ़ करोड़ की प्रॉपर्टी को कुर्क किया गया है, जिसे आरोपी ने अपराध करके अर्जित किया था। वहीं ये कोई ऐसा पहला मामला नहीं है, बल्कि ऐसे मामले पहले भी सामने आ चुके हैं। चलिए उसके बारे में भी आपको बताते हैं। जहां पुलिस ने गैंगस्टर की करोड़ों की संपत्ति को जब्त किया है, तो वहीं चलिए अब आपको ऐसा ही एक और मामले के बारे में हमारी स्पेशल स्टोरी में विस्तार से बताते हैं। बता दें कि एक तरफ जहां कमिश्नरेट पुलिस ने माफिया अतीक अहमद की सात करोड़ की एक और बेनामी संपत्ति खोज निकाली है, वहीं लगभग 500 वर्ग गज क्षेत्रफल वाली बेशकीमती भूमि करेली के जीटीबी नगर में है। पुलिस ने गैंगस्टर एक्ट के तहत इसे कुर्क करने के लिए कार्रवाई शुरू कर दी है। खास बात यह है कि पूर्व में खोजी गई संपत्तियों की तरह अतीक ने इसे किसी और नहीं बल्कि अपने ही नाम पर जबरन लिखवाया था। बता दें कि 20 अप्रैल 2006 में इस जमीन का बैनामा उसने अपने हक में करवाया था। डीसीपी नगर दीपक भूकर के नेतृत्व में कमिश्नरेट पुलिस की एक टीम लगातार माफिया की अपराध से अर्जित संपत्तियों का पता लगाने में जुटी हुई है। डरा धमकाकर कराया था बैनामा। सूत्रों के मुताबिक पुलिस ने जब इस संपत्ति के बारे में जानकारी जुटाई तो पता चला कि अतीक ने ये जमीन मंसूर आलम से खरीदी थी। ये जमीन आलम सहकारी आवास समिति की थी। तब मंसूर आलम इस समिति के सचिव थे। पूछताछ की गई तो उसमें बताया कि ये आवासीय समिति थी। अतीक को जब इसके बारे में मालूम हुआ तो उसने कहा कि पहले 500 वर्ग गज जमीन उसके नाम की जाए, वरना वो समिति को किसी तरह का काम करने नहीं देगा। साथ ही उसकी बात ना मानने पर धमकाया। वहीं दहशत में आकर उन्होंने जमीन का बैनामा कर दिया। वहीं इस संपत्ति के बारे में ये भी पता चला कि बैनामे में जो विक्रय मूल्य था वो तत्कालीन सरकारी मालियत से कम था। इसके विक्रय पत्र में कुल सरकारी मालियत तेईस दशमलव सात छह लाख दर्शाई गई, जबकि विक्रय मूल्य चौदह दशमलव आठ पाँच लाख अंकित है। ये संपत्ति अपराध से अर्जित की गई है। वहीं इसे गैंगस्टर एक्ट की धारा चौदह एक के तहत कुर्क करने के संबंध में कार्रवाई शुरू कर दी गई है। वहीं ये कोई ऐसा पहला मामला नहीं है, बल्कि अतीक अहमद से पहले भी करोड़ों करोड़ों की संपत्ति जब्त की जा चुकी है। चलिए उसके बारे में भी आपको अपनी इस स्पेशल स्टोरी में विस्तार से बताते हैं। वहीं अभी हाल ही में पुलिस ने उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले की पुलिस ने नारकोटिक्स पदार्थों की तस्करी करने वाले गैंग लीडर की अवैध अर्जित की गई साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए की बरेली में मौजूद चल व अचल संपत्ति कुर्क की है। आरोपी पर 20 से अधिक आपराधिक वारदातों के मामले दर्ज हैं, जिनमें से 15 मामले एनडीपीएस एक्ट के हैं। बता दें कि गैंगस्टर एक्ट के तहत संपत्ति जब्त करने की कार्रवाई के तहत जिला अधिकारी के आदेश पर पुलिस ने मुनादी कराकर संपत्तियों को कुर्क किया है। पुलिस ने मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में मुनादी कराकर संपत्तियों को जब्त कर नोटिस बोर्ड लगा दिया है। शातिर बदमाश को पिछले साल हरदोई की बिलग्राम पुलिस ने अफीम के डोडा संग गिरफ्तार किया था, जिसके बाद पुलिस के इस पर गैंगस्टर एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया था।
पांच मकान और कार जब्त। मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में पुलिस ने पूरे गांव में मुनादी कराई और gangster के नाम पांच मकान, प्लॉट, कृषि भूमि, बाग और एक एसयूवी वाहन को कुर्क किया गया। कुर्क की गई संपत्ति की बाजार कीमत साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए के करीब आंकी गई है। gangster एक्ट के तहत भेजा गया जेल। पुलिस के मुताबिक अनीस अंसारी संगठित होकर नारकोटिक्स पदार्थ की तस्करी के अपराध करता था। इसके खिलाफ बरेली जिले, भमौर थाने और फतेहगंज के अलावा हरदोई जिले में एनडीपीएस एक्ट के अलावा सहित इक्कीस मुकदमे दर्ज थे। बिलग्राम पुलिस ने इसे पिछले साल अफीम के डोडा संग गिरफ्तार किया था, जिसके बाद इसके अपराधों की लिस्ट देखते हुए पुलिस ने इसके खिलाफ gangster एक्ट की कार्रवाई की थी और गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। जारी रहेगा एक्शन। gangster एक्ट की कार्रवाई चौदह एक के तहत अवैध कार्यों से अर्जित की गई संपत्तियों को चिन्हित कर जिला अधिकारी न्यायालय में भेजा गया था। जिला अधिकारी के आदेश पर gangster की करीब साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए की संपत्तियों को मुनादी कराकर पुलिस ने जब्त किया था। पुलिस का दावा है कि आगे भी gangster और दुर्दांत अपराधियों के खिलाफ इसी तरह की कार्रवाई जारी रहेगी। बता दें कि उत्तर प्रदेश में अपराधियों के खिलाफ योगी आदित्यनाथ सरकार लगातार एक्शन मोड में नजर आ रही है। प्रदेश में कहीं बुलडोजर चल रहा है तो कहीं संपत्ति कुर्क की जा रही है। इसी वजह से अपराधियों में खौफ का माहौल है। कई जगह पुलिस मुठभेड़ के बाद अपराधियों को पकड़कर सलाखों के पीछे पहुंचाया जा रहा है। पिछले कुछ महीनों में कार्रवाई और तेज कर दी गई है। इसी कड़ी में अयोध्या में पूर्व जिला पंचायत सदस्य और gangster अपराधी अवतांश तिवारी उर्फ सिक्कू की लगभग चार करोड़ की प्रॉपर्टी कुर्क की गई। ये कार्रवाई जिला मजिस्ट्रेट के आदेश पर की गई है। यहां कोतवाली बीकापुर पुलिस ने टाटा सफारी जमीन के दो प्लॉट प्रयागराज हाईवे पर स्थित बीकापुर में श्लोक आश्रम को सीज कर दिया है। जेल में बंद है सिक्कू। बता दें कि अवतांश तिवारी यानी कि सिक्कू पर समाज विरोधी कार्य करके संपत्ति अर्जित करने का आरोप है। सीओ बीकापुर संदीप सिंह के नेतृत्व में कोतवाली बीकापुर पुलिस ने मकान पर नोटिस चस्पा किया और डुगडुगी बचाकर इसका ऐलान किया गया। gangster अवतांश तिवारी उर्फ सिक्कू इस समय जेल में बंद है। वहीं इस मामले में सीओ बीकापुर संदीप सिंह ने बताया कि जिला मजिस्ट्रेट के आदेश पर यह प्रॉपर्टी जिस पर श्लोक आश्रम लिखा हुआ है और इसका गाटा संख्या चार छः चार है, कुर्क की गई है। जब तक कोई अन्य आदेश नहीं आ जाए तब तक ये प्रॉपर्टी एसडीएम महोदय के अंडर में रहेगी। अवतांश उर्फ सिक्कू तिवारी एक शातिर gangster है। gangster अधिनियम की धारा चौदह एक के तहत जो संपत्ति अवैध रूप से अर्जित की जाती है उसे इस धारा के तहत सीज कर दिया जाता है। खैर, बता दें कि योगी पुलिस अपराधियों पर तगड़ा एक्शन लेती है ताकि हर अपराधी पर नकेल कसी जा सके। इस स्पेशल स्टोरी में आज के लिए बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh और अपनी राय हमें कमेंट में बताना ना भूलें। नमस्कार।